हम चले आए बॉलिवोट के सूपर स्टार धर्मेंदर जी के धाबे पर वैसा तो इनके पास में पैसों की कमी नहीं मगर फिर भी कंजूसी अब अंदर चलके इसकी थोड़ी सचाई जान लेते हैं जब गरम धरम धाबे पर हमारी एंट्री होती है तो देखता हूँ अंदर से पूरा खाली अब लोग तो यहां आते हैं मगर फिर भी इनकी सेल ज्यादा नहीं ऐसा क्यों अब तो थोड़ा बहुत यहां पर इंप्रूमेंट कर दिया गया है देखो एसी के बराबर में है अमरिक सुकदेव ढाबा जो की most famous ढाबा है बस खेल वहीं से शुरू होता है और यह धर्मेंदर पाजी की बुलट है जो मुवी की शूट के दुरान में यूस की गई थी एंड मैं थोड़ी और अंदर जाके देखता हूँ तो यहां तो इससे भी ज़्यादा बुरा हाल भई AC के प्लैंट सक यहां पर बंद हुए वे थे क्योंके बजट इतना नहीं और हर तरफ यहां धर्मेंदर पाजी के जवानी के फोटोस लगे हुए मिल जाएंगे आखिर ऐसी क्या वज़ा है कि इतना बड़ा नाम होने के बावजूद भी यह ढबा चलता नहीं जबके यहां की डेकोरेशन को करने के लिए धर्मेंदर पाजी ने लाखों रुपे खर्श कर दिये यहां से स्कैन करो बैठे बैठे अपना ओर्डर लगा दो यह पूरा फैमली कमपाटमेंट है जहां आराम से बैठके खाओ पियो और पंचायद बैठाओ मगर गर्मी इतनी ज़्यादा मैं तो खड़ा होके भग लिया धीरे धीरे करके यहां की गर्मी और भी ज़्यादा बुरा हाल करती जा रही थी यह है यहां का इंट्रेंस वैसा तो हर जगा लिखा हुआ है सल्फ सर्विस खाने पीने में अलग-अलग डिशस मिल जाती है चाइनीज या फिर साउथ इंडियन और हर पिलर की दिवार पर धर्मिंदर पाजी के डायलोग चिपका दिये मैंने कि यहां से ओर्डर की कुल्हड चाय वेट करते करते गर्मी में बुरा हाल हो गया एसी थे बन पंके चल रहे बट कर भी क्या सकते थे ओडर दिये हुए 20 मिंट गुजर चुके थे मगर अभी तक कुछ अता पता ही नहीं था फाइनली आदे घंटे के बाद मेरी कुल्हड चाय मेरे हाथ में आ गई अब थी तो ये 60 रुपे की मगर पी के बहुत मजाया अब बात करते हैं कि पबलिक के यहां आने के बावजूद भी ये धाबा नहीं चलता वैसे तो लोग यूजूली अमरिक सुकदेव आते हैं खाना पीना करने वहां से खाना पीना करके यहां फोटो खीचाने चले आते हैं और यहां का स्टाफ उनको फोटो खीचते हुए देख और किलस जाता है इसलिए ऐसी बंद कर दिये कोई टिकेगा ही नहीं देखो नाम बड़ा होने से आज की डेट में सब कुछ नहीं होता जल्द मिलेंगे खुदा हाफिज